अगली खबर कोरिया जिले से आ रही है, जहां बरसात के मौसम में मवेशी मालक लापरवाही से अपनी गायों को खुले में चरने के लिए छोड़ देते हैं, लेकिन सड़कों पर बैठे मवेशी न सिर्फ यातायात में बाधा डालते हैं, बल्कि रात के अंधेरे में कई बार खुद या अन्य वाहन चालकों के लिए दुर्घटना का कारण बन जाते हैं, जिसके चलते आवारा मवेशियों से होने वाली दुर्घटनाओं को कम करने के लिए कोरिया जिले में गौ रक्षा वाहिनी के अनुराग दुबे ने चार सौ पचास रेडियम बेल्ट मंगवाई है, जिन्हें सड़क के आसपास बैठे आवारा मवेशियों को पहनाया जाएगा, ताकि बाइक और भारी वाहन चालक सतर्क हो जाए और दुर्घटनाएं ना हो। अनुराग ने बताया कि पिछले बारह वर्षों से आवारा मवेशियों को रेडियम बेल्ट पहना रहे हैं, जिसके लिए उन्हें पिछले साल गोल्डन बुक ऑफ अवार्ड भी मिला था। कोरिया से विशाल सिंह की रिपोर्ट।
जो बरसात के दिनों में रोड में गौवंश बैठे रहते हैं, उन्हें हमारे संगठन के द्वारा, गौसेवकों के द्वारा, नगर पालिका की टीम के द्वारा प्रतिवर्ष लगभग चार सौ से पाँच सौ रेडियम बेल्ट गौवंशों के गले में बांधा जाता है और ये सिलसिला लगभग ग्यारह से बारह वर्षों से चले आ रहा है निरंतर। पहले इसकी संख्या सौ से दो सौ बांधे, फिर तीन सौ, फिर चार सौ, फिर पाँच सौ। इस वर्ष साढ़े चार सौ रेडियम बेल्ट हमारे संगठन के द्वारा बुलवाया गया है, जिसका क्रम आज से ही गौवंशों को बांधने का शुरू किया गया है। ये रेडियम बेल्ट बांधने का के का मुख्य कारण यह है कि जो रोड में गौवंश बैठे रहते हैं, जब रोड में गौवंश बैठे रहते हैं तो अंधेरा होने के कारण जो गाड़ी चलाने वाले हैं उनको गाय नहीं दिख पाती है, उन टकरा के गौवंशों के साथ साथ आम इंसानों को भी चोट लगती है। रेडियम बेल्ट गाय के गले में बंधे रहने के चलते दूर से ही गाड़ी चालक सचेत हो जाते हैं कि रोड में गाय बैठी है, तो एक्सीडेंट से भी बचाव होता, आम इंसान को भी चोट नहीं लगती है और गौवंशों की भी जान बचती है। ये रेडियम बेल्ट हमारे संगठन के द्वारा लगभग ग्यारह बारह वर्षों से बांधा जा रहा है। इस रेडियम बेल्ट बांधने के ही कारण मुझे गोल्डन ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड में नाम दर्ज हुआ रहा पिछले वर्ष जून माह में, और ये निरंतर जारी। शासन प्रशासन की ये पहल करनी चाहिए कि पहले सबसे पहले तो शासन प्रशासन को पहल करनी चाहिए कि गौवंशों के गले में रेडियम बेल्ट बांधा जाए, पर इस वर्ष जो सरकारी रेडियम बेल्ट गौवंशों के गले में बांधा जाता उसकी शुरुआत प्रशासन के द्वारा नहीं की गई है। आज हमारे संगठन के सहयोगियों के द्वारा, अपने रिक्शा रोटी रिक्शा चालकों के द्वारा, नगर पालिका के जो गाय किनारे वाले कर्मचारी हैं उनके द्वारा आज से रेडियम बेल्ट जहां भी गौवंशों का झुंड दिखेगा वहां बांधने का सिलसिला जारी किया जाएगा।